बिहार बिधान सवा में सीम नितिश कुमार की मुष्किले बढ़ने वाली है लोजपा ने अहम रोल निभाया और लोजपा की तरब से भी यह कहा गया कि हम नितीज कुमार को हराने में कामियाब हुए हमारी पार्टी ने उन्हें नुकसान पहुंचाया है लोजपा और जदियू के इस सियासी खेल में सबसे ज़्यादा फाइदा राजत को हुआ 2020 विधानसवा चुनाव में राजत सबसे बड़ी पार्टी बन कर सामने आई उसके बाद बीजेपी और तिसरे नंबर पर जदियू बिहार में दो सीटों उपर विधानसवा का उप चुनाव होना है दोनों सीटों पर जदियू के विधायक के निधन के बाद खाली हुई है आपको बदा दें कि मुंगेर जिले के तारापुर विधानसवा सीट जदियू नेता मेवा लाल चौधरी के निधन के बाद खाली हुई है जबकि दरभांगा जिले के कुसे सबर अस्थान विधानसवा सीट जदियू नेता ससीभूसन हजारी के निधन के बाद खाली विहार में तिसरे नमबर की पार्टी है दो विधायकों के निधन के बाद से जदियू को बड़ा जटका लगा आपको बजा दें कि इन दोनों सीटों के लिए अगले छह महिने में उपशुनाव होने है विहार विधान सवाचना 2020 के बाद से लोजपा और जदियू के बीच म हालाकि जदियू के राष्टी अध्यच ने मिडिया से बात करते हुए कहा कि चिराग ने जो बोया है वो काट रहे हालाकि राजनीतिक जानकार बताते हैं कि जदियू ने बिधान सवाचनाव का बदला ले लिया है पिछले दिनों चिराग पासवान की मुलाकात राजत के वरिष्ट नेता स्याम रजग से हुई जिसके बाद यह कयास लगाया जा रहा है कि चीराग पासवान-व случай मुलाकात के बाद होता है और आने वाले विधानसवा उस जुना में उतरते हैं अतरते हैं सीटों पर उपचुनाव होने हैं उसमें मुंगेर की तारापूर सीट पर मेवालाल चौधरी को 36.39 बोट मिले थे जबकि राज़त के प्रत्यासित दिभिया परकास को 32.80 बोट मिले वहीं लोजपा की मीना देवी तिसरे नमबर पर रही और इन है 6.45 बोट मिले थे अगर हम बात दर्भंगा के कुसेसवरास्थान बिधान सवा सीट की कर लें तो यहां से जदियू के सशिभूसन हजारी को 2020 बिधान सवा चुनाव में 49.55 बोट मिले जबकि कॉंग्रेस के असोक कुमार को 34.25 बोट मिले वहीं अगर हम बात लोजपा की कर लें तो लोजपा से यहां पुनम कुमारी उमिद्वार्थी और इन्हेस नाओ दर समलब साथ नोव परतिसत बोट मिले बोट परतिसत के हिसाब से अगर हम देखे तो वहां गटबंदन में चिराग की लोजपा की इंट्री हो जाती है तो अगामी बिधान सवा उप चुनाव में दोनों सीटों को अगर हम देखे तो जब जब बिहार में उप चुनाव हुए है बीजेपी और जदियों की हार ही हुई है बिहार और बिहार से जुड़ू हुई और भी ऐसे इंग खबरों के लिए बने रहे हैं बिहारी न्यूज के साथ मुशे दिजिए इजाज़त धन्नबाद